श्री क्रिश्न गनाय आलाल की जै, श्री निजानन्द स्वामी की जै, श्री प्राणनाथ प्यारे की जै श्री प्हामत कहे हका दासिका, याकी सुभना में सुमारा, कच्छो बारी रुः मुमिर जाने, याको निशादिन यही विचारा श्री क्रिश्न कानाय आलाल की जै, पूर्ण प्रह्म परमात्मा की रसना की महिमा, श्री प्रकर्ण है, रसना में रसना के कारिय उसकी भी विशिष्टा होगी और रसना का स्वरुप उसकी भी विशिष्टा होगी, तोनों बाते होगी जाको नाम ही रसना, होशी कैसी मीठी हक, जिसका नाम ही रसना है, जिसमें से रस ही रस निकलता हो, और वो भी पूर्ण प्रह्म परमात्मा की, तो वो कितने अच्छी होगी, जिनकी जैसी बुजरकी, जुवां होता है तेन मापक, जो जितने महान होता है न, उनकी रसना, रसना कहने से वानी भी आ जाती है न, तो वो उतनी महान होती है, तो जो महान लोग होते हैं, तो उनकी वानी भी महान होगी, और जिनकी वानी में तुच्छता होगी तो, वो फिर कैसे लोग होंगे, जिनकी रसना, मिठी मिठी तो कोई चापल साद में भी बुलेगा न, जो सच्छी हो और अच्छी हो, केहनी मन आवही, विचार देखो मोविन, ये बात कहने में, कहने से नहीं होगा, ये ब्रह्मा आत्मा विश्पर विचार करके देखो, वे जागरित आरशा, जागरित आरवारशा की कच्छू सो, देखे रसना रोशन, जो परमधाम की आत्मा जागरित होगी, तो वो इस बात पर थोड़ा सा, इसकी महत्व को समझ पाएगी, रोशन कहने से यहां पर, यहां ये समझना पड़ेगा, इस बात पर उनको कुछ रोशनी होगी, कुछ समझेंगे, तो इसकी महत्व को, अतिम मीठी जुवा मासुक की, पुर्ण ब्रह्म परमात्मा की जिवहा है, बड़ी मीठी है, मधूर है, और सब, देथ आशिक को सुखव, आशिकों को अनुरागिने, आत्माओं को अपार करते हैं, कच्छु अरश शहूरें, शुखली जी, परमधाम की समझ प्राप्त करके, परमधाम की दृष्टिशे, आप जोड़ा थोड़ा सा, इसका सुख प्राप्त करने का प्रहत्न करो, पर कयो न जाए या मुख, इसको इन शब्दों के द्वारा तो कहा नहीं जाएग यदि परमधाम की समझ होगी, तार्तम ज्ञान के माद्यम से यह तो परमधाम से अवतरित ज्ञान है, इसके माद्यम से कोई समझे तो समझ सकते हैं, शब्दों के द्वारा बताया नहीं जा सकता है, यह क्याने का तात्परी यह याद कि यहा का रशना आवत है, इसके पुर्ण ब्रह्म परमात्मा की रशना को समरन करते हैं, तो भी उप्रेम प्रकट होता है, क्योंकि मीठी और मधूर बानी उससे सुनते हैं, तो उससे प्रेम प्रकट होता है जिने इसके अरश देखिए, शुख पाईए हा का मुतलक, जिस प्रेम शे परमधाम भी देखेगा और पुर्ण ब्रह्म परमात्मा की सुख, उनसे प्राप्त होने वाले सुख भी प्राप्त होंगे और शुखा का दिल में, जाए रहो ता रशनाए, पुर्ण ब्रह्म परमात्मा की रिधाय में जो शुख है, तो उनकी रशना के माध्यम से प्रकट होता है उनके रिदाय में जो प्रसनता है, ब्रहमात्माओं के प्रति करुणा है, उसाब वो बोलते हैं, उनकी वानी से प्रकट होती है सव पूरन सुख तव पाईये, जब कहे रसना मुखबईना तो जब पूरन सुख तो तभी प्राप्त होगा, जब वानी से वो कुछ रसना से कुछ वानी बोले, तो वो कुछ बोलेंगे तो लगेगा कि वो पूरा-पूरा, वैसे उनका भाव है, सब कुछ है, तो साथ-साथ में वानी भी होगी तो और अच्छा होगा, ना तो पूरा- तो उसे अपता चलेगा , जैसे कुछ अंग है। उनके सफः्ष करने से पता चलेगा दर्षन से पता चलेगा। रशना का तो दर्शन की भी आवश्यक्ता नहीं है और स्पर्श की भी आवश्यक्ता नहीं, दूर बैठे-बैठे सुन लेंगे तो भी, उससे अपार शुक प्राप्त होगा, तो वो तो जाहर है, उपर जाहर सुक है, जवान, जवा का सुक है, वो तो प्रत्यक्ष है, सब समझाते हैं, तो उससे ब्रहमात्माओं को बड़ा सुख प्राप्त होता है। ए बेवरण पाई ये बीच खेल के, ये बेवरण तो बीच खेल में भी, खेल में भी ये सब समझा जा सकता है। कम ज़्यादा बकामे नाहिए, अब ये समझने वाली बात है, ये कह रहे हैं, देखो, सारे अंगपुर्ण ब्रह्म परमात्मा के तो एक से ही है, किन्तो रशना का सुख ज़्यादा, ये तो इस खेल में आने से पता चला, परमधाम में तो ये पता ही नहीं था, ये कह रहे है अब कैसे, अब यहां तो फिर उन्हों ने अपने रशना से एग्यान दिया, सब कुछ उससे पता चल गया, ये खेल में ये सब पता चला, बाँकि खेल में नहीं आते तो पता नहीं चलता, ये कहना चाह रहे है, ये बेवरा पाईए बीच खेल के कम ज़्यादा बकामें न समान अंगसवहक के पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के सभी अंगसवान है यह विचार नहीं अरश्रमा है परमधाम में तो कहीं नियुना है अधिक है उसका विचारी नहीं होता है नियुना का तो विचारी नहीं आएगा बहुत अबाते सुख अरश्र के सोपाईयत है परमधाम की ऐसी अपार बाते हैं अनेक बाते हैं जो हमें यहां पर पता चल रहा है परमधाम में पता नहीं था शुख अरश्र में एजानती नाथी निश्वत तो परमधाम में ब्रहमात्माओं को जो सुख प्राप्त होता है वो तो ब्रहमात्मा वहां पर उसका अनुभव नहीं करते थी या निश्वत का ताथ पर निश्वती ब्रहमात्मा एजानती नाथी निश्वत तो ब्रहमात् उनको परमधाम में प्राप्त बस उस सुख में मस्त रहते थी किन्तो कौन सा कैसा सुख है कि इस प्रकार से उसको ख्याले नहीं रहता था उसे में मस्त रहते थी तो परमधाम में ये मस्ती है तो दुनिया में कमी है इसलिए फिर जिस जो अनुवब होता है तो लगता है कि य यह सब ठीक है, यह सब से ज़्यादा है, सुख जाने नाहा का पातसाही, इसलिए पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के पातसाही का मतलब उनका सामराज्य यह भी कह सकते हैं, उनका प्रभुत्व, उनके प्रभुत्व को ना जाने सुख जाने नाहा का इसका उनके प्रेम, प्रेम और प्रभुत्वा अथवा आश्वरिय उसके लिए भी उसके लिए पातसाय कहेंगे तो नस्वर जगत का खिल क्यों दिखाया तो एक अपना आश्वरिय को समझाना था तो अशुरिय का ही प्रभत्व प्रभत्व होता है विश्य देखा जाएं तो और दूसरा प्रेम इसलिए ब्रह्मात्मा के दो ही चीज ग्यात नहीं थी एक प्रभत्व और दूसरा प्रेम शुख जाने ना रूहें लाड़ के तो पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के लाड़ प्रेम उसके सुख को समझने पा रही थी तो इते इलम दिया बेशका इसलिए यहां जागनी के ब्रह्मान में ग्यान दिया तो पहले ब्रह जो रास में तो यह ग्यान नहीं दिया तो उसमें भी उनको पता नहीं चला, फिर उनको ये ज्ञान देना पड़ा, तो हा का अंग सुख खेल में बेवराकरत हुकुम, इसलिए पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के अंगों का सुख है, कि अंगों का कैसा सुख है, उसका बेवरन तो इस खेल में ही वो भी पूर्ण ब्र पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का स्वरूप नजर में नहीं आ रहे हैं, ना तो क्यों बर्नवाय का सम्म, अन्य था, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का वरनन कैसे हो सकता था, कहने का तात्पर ये है, इतना सब समझाने के बाद में भी, ब्रह्मात्मा को पूर्ण ब्रह्म के स् यह वैसा नहीं हो रहा है, इसलिए यह वर्णन करवाया, पुर्ण ब्रह्म परमात्मा नहीं, तो बाकि वैसे अन्यवभ हो जाता, जैसे शत्गुरु को हो गया, प्रान्या जी को भी शत्गुरु ने बताया, तब हुआ वैसे तो, यह सब वैसे हो जाता, तो फिर यह वर्ण पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के लिए अनेक वचन समझाए हैं, इतार्दम के वचन हैं, शुरुएं जागे हक इस्क का आपन लेशी अरशमें शुख, जब हम जागरित होंगे तो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के अपार प्रेम का शुख है हम परमधाम में, अनभब कर पाएंगे, तो अभी समझेंगे और उसका अनभब परमधाम में जागरित होंगे, शुख अनेक दिये हक रसनाएं इस प्रकार, अक्षराति धामधनी की रसना ने हमें अपार शुख प्रदान किये हैं, और शुख अलेक है अनेक है, वो शुख अलेक जिसका कोई साव नहीं है, अपार है, और अनेक है, असंख है, शो जागे रुखें सुख पावही, ताथे रसना सुख विशेक, इसलिए जागरित आत्मा होती है, आत्मा जागरित होने पर इस शुख को प्राप्त कर शकती है, ताथे रसना सुख विशेक है, इसलिए रसना के सुख को विशेक कहा है, क्योंकि रसना के द्वारा जो ज्यान दिया, तो उससे जागरित होंगे न, तो ये विशेक हो गया न, तो जागने का जागते सुख, तो इसलिए कहते हैं, तीन लीला चवती घर की इन चारों का या में भोगा तो ये सारा अनभव जागने लिला में प्राप्त होगे जागने लिला में प्राप्त होगे जा अनभव कर पाएंगे तो रसना के कारण है तो वो सारा सरे रसना को दे रहे हैं हाग के खेले देखाया याई वास्ते सुख देखावने अपने अंगा तो पूर्ण प इस खेल के रचना की, सुख लेशी बड़ा इसक का, रुए ले विरहा मिलशी संग, अब नश्वर जगत में विरहा का अनुभव करके, जब आत्माएं पुर्ण ब्रह्म परमात्मा का अनुभव कर पाएंगी, विरहा की बेदना सहन करने के बाद में, उनकी मिलन का सुख प्राप्त करेगी, तो उस समय उनको पता चलेगा, सुख लेशी बड़ा इसका, प्रेम का सुख कितना बड़ा है, वो पता चल जाएगा, दाएम इसके सबुं अपना रुहें कहती, अपने जुवान ब्रह्म आत्माएं, परमधाम में तो क्या बुला करते थी, कि हमारा प्रेम जदा है, हमारा प्रेम जदा है, इस प्रकार से अपने प्रेम को बखांती थी, तो धामधने ने अपने रशना अपने ब्रह्मात्माओं को बताया देखो तुमारे पास प्रेम है वो मेरा ही दिया हुआ है इसलिए प्रेम तो मेरा बड़ा होता है ना वो समझाया किन्तो उस समय उनकी वानी वो समझ नहीं पाई तो अपने रसना के बल को ख्रमता को समझाने के लिए खेल देखाया सुभाना पुर्ण प्रम परमात्मा ने ये खेल दिखाया ये खेल दिखाया ना इसके माध्यम से अपने बाणी का महत्व उन्होंने सिद्ध कर दिया वो जो बोल रहे हैं वो सही है कि सचमुच उनका प्रेमिस रिष्ट है अपने बात को सिद्ध करने के लिए ये खेल दिखाया ऐसा कहना चाह रहा है अक्षराति धामधनी ने अपने जीवा से आदेश किया है उसी आदेश से सब कुछ हुआ है और उस एक हुकम से और अनेक हुकम चलते गए अक्षरा ब्रह्मों को कहा देखो तुम सुरुष्टी में विवस्ता करो ब्रह्मा आत्मों को देखाना है ब्रह्मा आत्मों को बोला तुम तयार हो जाओ तो अक्षरा ब्रह्मों ने फिर अपने उसमें ही अपने अंदर तो एक के बाद में जैसे मन बुद्धी ये सब शर करके काम करते हैं अब यहां से उठने की इच्छा हुई तो क्या होगा आखें अपने आप इधर देखेगी फिर पैर अपने आप ही तो खड़े होने लग जाएंगे और पैर खड़े होने में उनको दिकत आएगी तो हाथ सपोट के लिए अपने आप चले जाएंगे यह सारा उस सिस्टम होता है एक के बाद एक होता है किन्तो वो अटो सिस्टम है तो इस प्रकरसी यह है वो भी अटो सिस्टम में होकुम तो अक्षर प्रह्म को बोला तो अक्षर प्रह्म कौन उसमें है तो तो मुल रूप से तो वो सत सुरूप जा रहा है दर्शन करने तो तो उसक दो यह अवयाकरित में से ही तो इस तृप्ष्टि में भगधान नारयन के रूप में उनकी शकति प्रवेश होती है, पुरा ब्रमान्ड बनता है और फिर उसमें शक्ति प्रवेश होती है, और मुदरुपसे अक्षर की है न तो वह वस हुकम के उपर हुकम जा रहा है। इस प्रकार से सारी स्रिष्टी बन गई और ब्रमात्माओं को दिखा दिया तो इस प्रकार हुकुम के उपर हुकुम चला सो जेता सब्द दुनिया में ए सबह हम वास्ते किया खसमा इस दुनिया में भी जो जो बचन आये हैं शाष्त्र बचन जो जो बचन भी दुनिया में आये हैं जो जो शाष्त्र अबतरित होए हैं वो सब ब्रमात्माओं के लिए हैं तो वही तो समझने वाली हैं दूसरे और अपना स्वारत सीद्ध करने का प्रहेत्म करेंगे ब्रहमा आत्म आए तो यथारत क्या है उसको समझने का प्रहेत्म करेंगे हक जुवान की बुजर की किया खेल में बड़ा विश्थार तो पुर्ण ब्रह्म परमात्मा की रसना अपने जुवा की बुजर की विश्था उसको क्या किया किया खेल में बड़ा विश्थार इस खेल में उसका भी विश्थार कर दिया उसने आदेश दे दिया तो अक्सर ब्रह्मने ब्रह्मानों के रचना की ये भी एक वड़ा विष्टार हो गया तो दूसरा तो यहां पर अलग-अलग शास्त्र प्रकट करवाए सो सुख लेशी हम अरशमें तो हम परमधाम में जागरत होने के बाद में इन सब का सुख प्राप्त करेंगे जिनको नाहीं सुमार जिसका कोई पाराबारी नहीं है जेती चीज जरा कोई खेल में तो हक अहुको में हलत चलत इस जगत में जो भी चलाए मन, जो भी स्थीर चार जो भी वस्तुएं दुनिया में हैं, वो पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के आदेश से ही क्रियाशिल है, तो उनमें क्रिया है, तो वो उससे ही पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के आदेश से ही है, शो सुख दियेहा का रसनाएं हम केती करें शिफ़ता ये सब सुख हैं पुर्ण प्रम्ह परमात्मा के रसना के द्वारा प्राप्त हो ये सुख हैं अब उसके लिए हम कितनी महिमा गायन करें उसका उसकी कलाम अल्ला या हदिस एं शाष्ट्र पुरान या बेद अब ये शाश्त्र पुराण बेद हो बेद पुराण शाश्त्र बगरे जो भी हो अथवा तो कुरान हदिस साधि जो भी ये वचन अल्ला कलाम का ताध्पर ये ब्राह्मि वचन दुनिया में जिन जिन को ब्राह्मि वचन कहा है अभी तो क्या है कि इसमें अभी तो डंकी के चोट पर ये कुरान को ही वो अल्ला कालाम मानते है मैं किये तो सारे अल्ला कालाम है पर्मात्मा के वचने वेद है सबसे पहले तो वेद पुर्ण प्रमा पर्मात्मा के वचन seid इसलिए उनको अपोरुषय का, तो जो भी शाष्त्र हैं, तो वो शाष्त्रों में ब्रह्मी बच्चान है, ब्रह्म सम्मन निवाते हैं, वो पुर्ण ब्रह्म परमात्मा की ही है, यह कहना चाहर है, यह सवसुखलेवे मोमिन, उनका रहश्य ग्रहन करके, अनंदित होने का कार्य भी ब्रह्म परमात्मा करती है, हक रशना के भेद है, यह सब शाष्त्र बच्चान है, यह पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के रशना के भेद है, उनकी जिवा के भेद है, तो अलग-अलग भाषा में, अलग-अलग स्थानों में, अलग-अलग समय में ज्ञान प्रकट किया, किन्तो वो प पुर्ण ब्रह्म परमात्मा ने अपने जुवा, अपने जुवा के सुख भी दिये, तो जो जो बचन कहलाए और उनका सुख भी दे दिया, ब्रह्मात्माओं के अवतारण से पहले कुछ बचन कहलाए और ब्रह्मात्माओं के अवतारण के बाद कुछ बचन कहलाए, तो पह क्यों कर रहो है वैहान अब मेरी इस नश्वर जिवह से इतना कुछ है इस अपारशुक का वरणन कैसे करे पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के जिवहा ने क्या क्या कारिय किया है उसको क्या बताए इस वैयान उसी बीचार सके हमरुएं मिल जासी जब हम सब ब्रह्मात्मा जब ज परमात्मा के समक्ष जब मिलेंगे कहने का ताथ परे जाकरत होने के बाद में भीयोग से मिलन का अनुभब करेंगे न तो उस समय हक जुवान का वेवरा हमलेशियार समेतावा तो पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के रसना का वेवरान तो उनकी वानी का महत्वा हमें तब समझ में आ जाएगी बड़े बयान बातें कई जो हक जुवाएं दिये इत तो इस जगत में भी बड़े बयान बातें मतलब बड़ी बड़ी बातें माहन बातें जो भी विशेश बातें हैं इस जगत में जो लभाई पर्मप्रमाटमा के बचनों की, इत वेवरा कर जाया रशमे, लेशी लज्यतभी चखिलवत, तो इसका वेवरण, तो यहां पर हम समझेंगे इन बचनों को, तो परमधाम में जागरत होने के बाद में हमें इसका महत्व और ज्यादा समझ में आ जाएगा, उसको और ज़्यादा आश्वादन कर पाएंगे हो अक्षराते धामदन ने बोला था तुम तो भूल जाओगे अभी याद रखना मेरी बचनों को एक दूसरे को जगाने के लिए तुम बोल रहे हो तुम बोल जाते हो फिर ये सब ध्यान रखना ये सब बोला था वो तब जाकर कि समझ जबे आजाएंगे ऐसा होता है उठोकर खाने के बाद में फिर बड़ों के बचन ख्याल आते हैं ऐसा होता है दुनिया में तो इसलिए अभी वही समझा रहे हैं ये बारीक सुख अरशके हक जिवाएं दई नियामत परमधाम की ये शुक है न ये बड़े ही सुक्सम बाते हैं परमधाम की हक जिवाएं दई नियामत अक्षरात परमधान की ये शुक्सम बाते उन्होंने ज्ञान के द्वारा ही ये सब समझा दिया है उन्होंने ज्ञान दिया तो इस समझ में आई है और न कोई पावही बिना हक कनिश्वत और तो कोई इस बात को समझ नहीं पाए तो उनके साथ में संबन्द ही नहीं है इसलिए औरों को तो पता ही नहीं चलेगा ब्रहमात्मों को ये सारे रहश्य समझ में आएंगे ये कहना चाहरा है तो ये रशना का महत्वा है तब यहीं पर रखते हैं स्रिक्रेष्न का नई आलाल की जये बिना हक निशवत बिना हक निशवत ए बारिक सुख अरसके ए बारिक सुख अरसके हक जुआए दे न्यामत आउरना कोई पावही बिना हक निशवत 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 बिना हक निशवत